नमस्कार and welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको बताऊंगा evergrande के बारे में। ये चाइनीज कंपनी आज के समय न्यूज़ में क्यों है, क्या दुनिया भर की जो स्टॉक मार्केट्स है उनको क्रैश करवा सकती है ये कंपनी? क्या आप कह सकते हैं कि ये 2021 का लीमन ब्रदर्स डिजास्टर होगा जिसके बाद दुनिया भर में जो स्टॉक मार्केट्स है क्रैश कर गई थी? क्योंकि आज के समय आप अगर देखो तो China Evergrande group को लेकर बहुत नर्वसनेस है पूरी दुनिया में। काफ़ी आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। फॉर एग्जांपल ये एक आर्टिकल है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का। ये लोग कह रहे हैं कि evergrande का जो डेट क्राइसिस है ये क्या है, ग्लोबल इकोनॉमी पर इसका क्या इंपैक्ट होगा। और यूएसए के जो कई यहाँ पर एनालिस्ट हैं वो तो ये कह रहे हैं कि 2008 में जो लीमन ब्रदर्स के साथ हुआ था उससे कई गुना बदतर होने वाला है evergrande पर, और इसका एक बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा पूरी दुनिया में। नाउ जब हम बात करते हैं बुरे इंपैक्ट की तो प्राइमरली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Global Stock Market Crash की। China की जो स्टॉक मार्केट है पिछले 6-7 महीनों में ऑलरेडी आप देखोगे बहुत डाउन चल रही है। पिछले एक साल में China की स्टॉक मार्केट ने बिल्कुल खराब रिटर्न्स दिए हैं। इसके कंपैरिजन में इंडियन स्टॉक मार्केट दुनिया में एक शाइनिंग स्टार बन के उभरा है। आप अगर देखो ओवरऑल जब अप्रैल 2020 के आसपास मार्केट क्रैश कर गई थी दुनिया भर से, तब से लेकर अब तक आप अगर देखो तो इंडिया का जो सेंसेक्स है ये 131% उठ चुका है, पैसे डबल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। और किसी ने इमेजिन नहीं किया था कि इतना कम टाइम लगेगा सेंसेक्स को 60,000 पर पहुंचने के लिए। इसलिए ऐसे आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं आज के समय कि भारत की स्टॉक मार्केट है best in the world, China among the worst. और ना सिर्फ इंडिया, एक्चुअली आप अगर देखो अमेरिकन मार्केट तो अमेरिकन मार्केट भी ठीक ठाक उठी है। तो इंडिया, यूएस और कुछ हद तक यूरोप में डर ये है कि China की जो यहाँ पर कंपनी है ये all together Indian market, European market, जो बाकी दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स है जो ऑल टाइम हाई पर चल रही है, इनको डिस्ट्रॉय ना कर दे, यहाँ पर बड़ा फॉल ना आ जाए। अब क्या ये पॉसिबल है, ये जानने से पहले आपको समझना होगा कि चाइनीज कंपनी evergrande का इतना बुरा हाल हुआ कैसे। Now first of all Evergrande group China की second largest real estate company है आज के समय। 2 लाख इनके एम्प्लॉइज हैं और इनके बिजनेस की शुरुआत हुई थी 1996 में। ये लोग बनाते रहे flats, apartments, primarily upper middle class या फिर मिडिल क्लास के लिए। आप कह लीजिए इंडियन रुपीज में रफली 80 लाख से लेकर 4 करोड़ 6 करोड़ के आसपास के जो घर होते हैं, जो फ्लैट्स हैं, वो बना के ये लोग बेचते थे। इनका बिजनेस काफ़ी हद तक ठीक ठाक था, सब कुछ यहाँ पे नॉर्मल चल रहा था। फिर अचानक से क्या हुआ कि जब सन 2000 शुरू हुआ तो China के जो बैंक्स हैं उन्होंने एक पॉलिसी निकाली कि अगर लोन चाहिए कंपनीज को तो उसकी जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं काफ़ी लूज कर दी गई है, आराम से लोन मिल सकता है इन द फ्यूचर कंपनीज को। नाउ इस टाइम evergrande के लोगों को एक आइडिया आया। इन्होंने ये सोचा कि क्यों ना हम एक स्ट्रैटेजी अपनाएं, लोगों को ये बोल दे कि आप अभी से हमको पैसा देना स्टार्ट कर दो, हम यहाँ पे घर बना रहे हैं, घर आपको मिल जाएगा 5 से लेकर 6 साल में। जी हाँ, इतना लंबा यहाँ पे इन्होंने टाइम दे दिया कि आराम से हम आपका फ्लैट बनाते रहेंगे, पैसा भी हमको देना स्टार्ट कर दो किश्तों में। और उस वक्त आप अगर देखो तो Evergrande का नाम इतना बन चुका था कि आम चाइनीज नागरिक ने ये सोचा यहाँ पर, ठीक है सेफ इन्वेस्टमेंट है, मैं ज़मीन ही खरीद रहा हूँ ना यहाँ पर, प्रॉपर्टी है, सेफ इन्वेस्टमेंट है, हर महीने इनको पैसा देता रहूँगा, आज से छः साल बाद, सात साल बाद मेरा एक फ्लैट बन के तैयार हो जाएगा, उस फ्लैट में या तो मैं रह लूँगा या तो कल को फ्लैट बेच भी सकता हूँ, इसको मैं इन्वेस्टमेंट के रूप में भी यूज़ कर सकता हूँ। तो ये जो स्ट्रेटजी है Evergrande यूज करता गया। नाउ धीरे धीरे क्या हुआ कि जो ये फ्लैट बनने का टाइम है ना, ये खिंचता गया। धीरे धीरे ये इन्होंने कहा कि अब सेवन इयर्स में फ्लैट कंप्लीट होगा, एट इयर्स में होगा। ये नए प्रोजेक्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ, ये ओपनली कहते थे कि अभी हमको पैसा दो, आराम से आठ साल बाद के आसपास आपको फ्लैट मिल जाएगा। और लोग पैसा देते भी थे, लोगों को इतना फेथ था चाइनीज़ economy पर, चाइनीज़ डिमांड पर कि अभी बस ज़मीन खरीद के रख लो, इन द फ्यूचर पैसे बढ़ने ही हैं, तो ये तो इन्वेस्टमेंट है एक टाइप की बहुत ही बढ़िया, बस यहाँ पे इनको पैसे देते रहो। और बहुत से लोगों ने इस तरीके से Evergrande को बिलियंस ऑफ डॉलर्स पकड़ा दिए। अब Evergrande के पास यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट थे, इनके बैंक अकाउंट में भी कुछ हद तक एसेट आ गए थे। ये सब जो चीज़ें हैं इन्होंने दिखाई चाइना के बैंक्स को और ये कहा कि हम और एक्सपैंड करना चाहते हैं और प्रोजेक्ट्स बनाना चाहते हैं, आप लोग भी हमको उधार दो। अब फिर चाइना के बैंक्स ने इनको बिलियंस ऑफ डॉलर्स और उधार देने स्टार्ट कर दिए। इससे भी इनकी जो भूख है खत्म नहीं हुई। उसके बाद इन्होंने उठा लिए बॉन्ड्स। बॉन्ड्स मतलब कि ओपन मार्केट में गए, लोगों को ये बोला हम हैं Evergrande, चाइना की जनता हम पे भरोसा करती है, हमको पैसा दे रही है घर बनाने के लिए, चाइनीज economy का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर है हम आज के समय, हमको पैसा उधार दो आप, जितना भी आप दे सकते हो, one million, ten million, twenty million, उसके बदले में हर साल हम आपको रिटर्न देंगे seven to eight percent. Fix deposit या फिर बैंक में पैसा रखोगे कितना कमाओगे, चार परसेंट, तीन परसेंट हम आपको जरा देंगे। तो फिर यहाँ से भी पैसा आना स्टार्ट हो गया। अब इनको करना क्या चाहिए था, चुपचाप अपने फ्लैट बनाते, लोगों को पकड़ाते रहते, बिजनेस सीधा सीधा चलता रहता। मगर इन्होंने कहा कि नहीं, और बड़ा सोचो, अपने नाम को देखो, Evergrande, we have to be grand, और ज़रा अपना जो बिजनेस एम्पायर है इसको फैलाना होगा। तब यहाँ पे इन्होंने रिस्क लिया। इन्होंने क्या किया कि जो इनके पास फालतू का ये जो कैश आ रखा था ना, उधार की फॉर्म में, बॉन्ड्स की फॉर्म में, बॉन्ड्स भी उधार ही होता है, फिर लोगों का पैसा, इस उम्मीद से लोगों ने पैसा दिया था कि यहाँ पर ये लोग फ्लैट बनाएंगे। इस पैसे का इन्होंने डिसाइड किया कि क्यों ना शॉर्ट टर्म बिजनेस करें। इन्होंने डिसाइड किया कि जो इनके पास आज के समय बिलियंस ऑफ डॉलर्स इकट्ठे हो चुके हैं, इसके नए बिजनेस ओपन करते हैं, वहां से जल्दी से रिटर्न आएगा, एक नया बिजनेस ओपन हो जाएगा और जो हमारी कमाई होगी उस बिजनेस से, उससे आराम आराम से फ्लैट्स बनाकर लोगों को देते रहेंगे, हमारा एक एम्पायर बन जाएगा। और इसी सोच से इन लोगों ने ओपन किए अपने थीम पार्क, जैसे कि डिज्नी वर्ल्ड है ना, डिज्नी वर्ल्ड, वैसे ही इन्होंने डिसाइड किया कि Evergrande का थीम पार्क होगा, ऐसा एक टापू होगा, वहां पे लोग घूमने के लिए आएंगे। फिर इन लोगों ने यहाँ पर लॉन्च करी बॉटल्ड वाटर। China में बॉटल्ड वाटर का एक ह्यूज बिजनेस है, तो इन्होंने यहाँ पर लॉन्च कर दी Evergrande स्प्रिंग। जैकी चैन को हायर कर लिया कि ऐड करो हमारे पीने के पानी की। और इनका प्लान ये था कि कोक, पेप्सी और जो China के बाकी ब्रांड है उनको भी यहाँ पर टक्कर देंगे, सॉफ्ट ड्रिंक्स बनाएंगे, यहाँ से भी खूब कमाई होती है। Evergrande ऑलरेडी China में एक ब्रांड है, उसको और ज़रा बड़ा करेंगे अपने जो ये सब प्रोडक्ट्स हैं ये बेचकर। और तो और जिस तरीके से इंडिया में आईपीएल है ना, China में क्रिकेट फेमस तो है नहीं। China में आप अगर देखो तो कमर्शियल लेवल पर फुटबॉल काफ़ी हद तक फेमस है। तो जिस तरीके से हमारे यहाँ आईपीएल में होता है ना franchise cricket, Delhi Capital, Mumbai Indians, वैसे ही China में भी इनकी एक लीग होती है, वहाँ पे फुटबॉल के क्लब्स हैं। तो एक फुटबॉल का क्लब भी यहाँ पर खरीद लिया Evergrande ने। इस फुटबॉल क्लब का नाम है guangzhou एफसी। और आज के समय आप कह लीजिए आईपीएल में जो स्टेटस है मुंबई इंडियंस का, चेन्नई सुपर किंग्स का, ऑलमोस्ट सेम यहाँ पर स्टेटस था guangzhou evergrande का। यहाँ पे आप देख पाओगे 2014 का आर्टिकल है of the Wall Street Journal, यहाँ पर लिखा है guangzhou evergrande कितनी बढ़िया टीम है, हाउ गुड आर दे। क्योंकि एक टाइम पर एशिया में बाकी जो भी क्लब्स हैं इन्होंने सबको हरा दिया था और एशियन चैंपियंस भी ये बन गए थे। नाउ 2012 से लेकर 2016 तक अगर कोई भी Evergrande को बाहर से देखता तो कहता wow what a shining example of Chinese growth, कमाल की कंपनी है, शुरू हुई real estate से, आज के समय पानी बेच रही है, स्पोर्ट्स में आ चुकी है, China का डिज्नीलैंड ये लोग बनाने की बात कर रहे हैं। मगर कुछ इन्वेस्टर्स जो मार्केट को समझते हैं, जो समझते हैं कि कंपनीज कैसे मैनिपुलेट करती है पैसे को, उन्होंने यहाँ पर देख लिया कि ये लोग एक्चुअली बहुत बड़ा फ्रॉड कर रहे हैं। जो पैसे इनको निवेश करने चाहिए फ्लैट्स को बिल्ड करने के लिए, उस पैसे के यहाँ पर ये लोग फुटबॉल के क्लब खरीद रहे हैं, पानी की बोतलें बेच रहे हैं और वेरियस बिजनेसेस कर रहे हैं, जहां से इनको इतनी कमाई नहीं होने वाली। और इवेंचुअली होगा क्या कि ये लोग कर्ज में फंस जाएंगे। तो इंटरेस्टिंगली इनफ 2012 में, आज से करीब 9 साल पहले, एक इन्वेस्टर ने ओपनली आवाज़ उठाई, एक आर्टिकल लिखा और ये कहा कि Evergrande एक कंप्लीट स्कैम है, ये चाइनीज economy का एक बहुत बड़ा स्कैम है और ये कंपनी आज नहीं तो कल बहुत ही बुरी तरीके से पिट जाएगी। अब एंड्रयू लेफ्ट ने उस वक्त जो आर्टिकल लिखा था ना Evergrande को लेकर, China की सरकार वो आर्टिकल देखकर इतना गुस्सा हो गई कि एंड्रू लेफ्ट पर केस कर दिया कि ये हमारी जो कंपनी है उसकी रेपुटेशन खराब कर रहे हैं। उसके अलावा जो हांगकांग स्टॉक एक्सचेंज है वहां से इनको ऑल टुगेदर बैन कर दिया, China में ट्रेडिंग करने से बैन कर दिया। इन पे आरोप ये लगा दिया कि ये मैनिपुलेट करते हैं मार्केट को और ये बस ये चाहते हैं कि Evergrande के जो शेयर हैं ये बहुत ज़रा गिर जाएं, फिर सस्ते रेट पर ये शेयर परचेज करेंगे। मगर एंड्रू लेफ्ट ने बिल्कुल ठीक बात यहाँ पर करी थी। Evergrande जो कर रहा था वो गलत था। इनका जो बिजनेस मॉडल है ये एक ही चीज़ पर डिपेंड करता था कि कॉन्स्टेंटली जब भी पैसे की कमी आए ना, China के जो सरकारी बैंक है उसके सामने खड़े हो जाओ, हाथ फैला लो, बिलियंस ऑफ डॉलर्स मिल जाएंगे और बिजनेस चुपचाप चलता रहेगा। जिस दिन China के बैंक्स ने ये इजी लोन देना बंद कर दिया उसी वक्त Evergrande बंद हो जाएगा, ये कंपनी काम नहीं कर पाएगी। और फिर हुआ भी यहाँ पर यही, 2017-18 तक आप अगर देखो तो टोटल उधार Evergrande पे आ गया था 300 बिलियन यूएस डॉलर्स का। दुनिया में कई बड़ी कंपनीज हैं, उनकी टोटल जीडीपी आपको 300 बिलियन डॉलर्स की नहीं मिलेगी जितना का उधार ये ओढ़ के बैठ गए थे। ना एक बार को जो ये उधार है Evergrande झेल जाता, मगर प्रॉब्लम इनके सामने ये आ गई कि 2017 में चाइना के बैंक्स ने बिल्कुल आंखें बंद करके उधार लेना बंद कर दिया। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि लाइबिलिटीज इनके पास बहुत ज़्यादा हो गई है, ये कंपनी कल को पैसा वापस ना चुका पाई तो ये हमारे लिए, चाइना के लिए एक बहुत ही बड़ी लाइबिलिटी बन जाएगी। कल को ये कंपनी क्रैश कर गई तो काफ़ी लोगों को लॉस होगा, क्योंकि Evergrande ने क्या कर रखा था कि जो इनके यहाँ दो लाख के आसपास एम्प्लॉयज़ है ना, कई लोगों को सैलरी नहीं दी। उनको ये कहा कि हमारी कंपनी के शेयर ले लो या फिर हमारी कंपनी में निवेश कर दो, जो सैलरी आपको मिलनी है ना वो आप अभी के लिए कंपनी में फिक्स्ड आप पाँच साल के लिए इन्वेस्ट कर लो, पाँच साल बाद डबल ट्रिपल आपको पैसा यहाँ पर मिल जाएगा। तो कई लोग यहाँ पर इन्वॉल्व थे, चाइना के कई होम बायर्स, इनके एम्प्लॉयज़। तो चाइना की गवर्नमेंट ने ये यहाँ पर देखा कि कल को ये कंपनी गिरेगी तो काफ़ी लॉस हो जाएगा, मगर कहीं ना कहीं चाइना की सरकार को अब लेना था एक निर्णय कि ऐसी जो कंपनीज हैं चाइना में जो बिल्कुल चाइना के सरकारी बैंक से अंधाधुंध उधार लेकर खड़ी हो गई हैं, इनके साथ क्या करें। जो इन्होंने एक बहुत ही गलत तरीके से पैसे एलोकेट कर लिए हैं, कोई फुटबॉल टीम परचेज कर ली, पानी की बोतलें बना रहे हैं, थीम पार्क बना रहे हैं, जो बहुत ही खराब इन्होंने यहाँ पर निर्णय लिए हैं, क्या इसके बावजूद Evergrande जैसी कंपनीज को बचाना चाहिए या फिर इनको डूबने दो। तो शी जिनपिंग के अंडर सरकार ने भी ये डिसाइड किया, चाइना की चाइना की सरकार ने डिसाइड ये किया है कि एक बार को इनको डूबने दो। और इसी बात को लेकर दुनिया की जो बाकी कंपनीज हैं ये नर्वस हैं। नर्वस इसलिए हैं क्योंकि कई जापानी इन्वेस्टर्स हैं, उन्होंने Evergrande को दे रखा है उधार। तो अगर Evergrande कल को बैठ जाता है, डिफॉल्ट कर देता है, कह देता है कि हमारे पास पैसे नहीं है, तो जापान के कई इन्वेस्टर्स हैं उनका जो पैसा है वो डूब जाएगा। फिर दुनिया भर में जो सीमेंट कंपनीज हैं, स्टील कंपनीज हैं, जो बेसिकली Evergrande को सामान एक्सपोर्ट करती थी फ्लैट्स बनाने के लिए, घर बनाने के लिए, उनको भी लॉस होगा। डिमांड अचानक से गायब हो जाएगी क्योंकि एक बहुत ही बड़ा प्लेयर real estate का ये मार्केट से हट जाएगा। मगर चाइना की सरकार ने निर्णय ये लिया है कि इन लोगों को अभी बचाने की आवश्यकता है नहीं, इनको गिरने दो। अब चाइना किस हद तक Evergrande को गिरने देगा ये बहुत ही बड़ा सवाल है, क्योंकि मैं आपको ये बता दूं, अभी in the future bad news आएगी, कुछ लोन पे हो सकता है कि ये ऑल टुगेदर डिफॉल्ट कर जाएं। जब ये डिफॉल्ट करेंगे तो किस कंपनी पर कितना इंपैक्ट आएगा वो भी देखना होगा, क्योंकि प्रॉब्लम देखो यहाँ पर ये भी है कि चाइना का जो ओवरऑल बैंकिंग सिस्टम है बहुत ओपेक है। ओपेक मतलब कि जिसके आर पार आप देख नहीं सकते, ट्रांसपेरेंट मतलब कि जिसके आर पार आप देख सकते हैं। तो चाइना का सिस्टम है ओपेक, हमें एक्चुअली पता नहीं है कि Evergrande पे एक्चुअल लोन कितना है। ये जो फिगर है 300 बिलियन डॉलर की, ये मीडिया बार बार कोट कर रहा है, मगर मीडिया यहाँ पर ये भी कह रहा है कल को कोई बड़ी बात नहीं है, ये 300 बिलियन डॉलर ना निकल के 400, 500 बिलियन भी निकल सकता है, क्योंकि एक्चुअली में चाइना की कंपनीज कितना लोन उठाती है, आगे पैसा कहाँ पे एलोकेट करती है, ये सिर्फ चाइना की सरकार और इनकी कंपनीज को पता होता है काफी लंबे समय तक। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर यही आता है कि अगर Evergrande गिरा तो इससे ऑब्वियसली कई कंपनीज को शॉक लगेगा। For example H S B holdings, U B S, इनसे जुड़ी हुई जो बाकी कंपनीज हैं उनको भी इकोनॉमिक शॉक लग सकता है। तो इस तरीके से एक डोमिनो इफेक्ट हो सकता है, एक के बाद एक कई कंपनीज को अगर ये शॉक लगा तो already India, US, European Union की जो स्टॉक मार्केट्स हैं जो ऑल टाइम हाई पर हैं वहां से गिर सकती है। देखो ऐसा नहीं होगा कि जैसे 2008 में ऑल टुगेदर मार्केट्स बिल्कुल क्रैश कर गई थी, मगर लोगों को डर यहाँ पर यह है कि सिंस बाकी stock markets all time high पर हैं तो वहां से ठीक ठाक मार्केट गिर सकती है Evergrande इशू को लेकर। ना यहाँ पर आप पूछोगे तो अभी के लिए हम क्या कह सकते हैं, सिंस किसी को पता नहीं है कि Evergrande का जो एक्चुअल लोन है ये कितना बड़ा है, किन शर्तों पे लोन ले रखा है, किन किन लोगों के इनके पास बॉन्ड्स हैं, इसके बारे में किसी को प्रॉपर आइडिया है नहीं। तो देखो इंटरेस्टिंगली जिस आदमी ने 2012 में Evergrande के बारे में चेतावनी दी थी वो खुद ही कह रहा है कि देखो मेरे हिसाब से क्या होगा, यहाँ पर चाइना की सरकार थोड़ा बहुत Evergrande को ब्लीड करने देगी, इनको बोलेगी कि पहली बात तो जो ये फालतू की चीज़ें हैं ना, पीने का पानी वाला business, football teams, theme park, ये सब चीज़ें बेचो। फिर उसके बाद जब ये थोड़े से हल्के हो जाएंगे तब चाइना की सरकार आएगी, इनका करेगी बेल आउट पैकेज और ये इंश्योर करेगी कि जिन लोगों के फ्लैट बनाने थे Evergrande को, उनके जो फ्लैट है, उनके जो घर है, वो एटलीस्ट ये कंपनी प्रॉपरली बिल्ड कर पाए। तो चाइना के पास प्लान है, मगर ये लोग Evergrande को बचाने के लिए जब तक आएंगे तब तक काफ़ी देर हो चुकी होगी। सो ये अपने आप में स्टोरी है Evergrande की। तो मैं उम्मीद करता हूँ बहुत ही सरल शब्दों में आपको समझ में आ गया होगा कि ये कंपनी थी क्या, क्या गलतियां करी और कहाँ पर ये कंपनी आज के समय फंस चुकी है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, UPSC, IIT JEE, Unacademy dot com पे जाके आप यूज़ कर सकते हैं कोड PD10 और प्राइसेस आपके कम हो जाएंगे after using the code PD10। So use the code and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you.